तो कैसे हैं आप लोग आई होब आप सभी अच्छे होंगे मैं उठ चुकाओं और पाड़ों में बढ़िया धूब आगी है देखिए नजारे काफी सांदार आ रहे हैं मैं जा रहा हूं कसले मार्केट की तरफ यहां तो धूपी नहीं आती वरफ वैसी की वैसी है मैं जा रह आता हूं आद दिन भर का व्लोग तो चैनल में पहली बार विजिट के हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करेगा सांथ में बैल आइकन जरूर प्रेस करेगा हमारे ऐसे आने वाले लेटेस्ट लॉग तो चले दोस्तों व्लॉग स्टार्ट करते हैं अपना दिन काफी बेहतरी नजारे आपनों को देखने को मिलेंगे सुबह के टाइम में क्योंकि सुबह के टाइम में बादल एक भी नहीं है देखे आस्मान में और बढ़िया धूप आई भी है नजारे काफी सांदार आ रहे हैं सुबह के टाइम में दिन में तो फिर बादल आ जाते ह सामसाम को फिर कोहरा आ जाता है तो ठंडा होता है अभी काफी मस्त यू काफी क्लीन देखने को मिल रहा है ऐसे नजारे सिर्फ पहाडों में देखने को मिलते हैं जोस्तों फाइनली मैं पहुंच जाता हूं दूट की डेरी यह जो सामने आप लेंटर देख रहे हैं जिसके उपर पानी अट कव गया है यहां पर आपकी दूट की डेरी और सामने मां आज देखिए मैं जूम करता हूं थोड़ा यह देखिए मुक्तेश्वर घाटी मां आज देख रहा हिमालाई काफी दिनों बाद हिमालाई दर्शन हो रहे हैं मैं अभी नीचे चलके बाजार में चलके आपको आराम से हिमालाई व्यू दिखाता हूं सुबह के टाइम का दोस्तों आज मुक्तेश्वर घाटी की तरफ देखनी का मज़ा ही अलग आ रहा है हिमालाई दिख रहा है बढ़िया मैं हूं मार्केट पे अभी और सभी लोग मार्केट में यहां पर पाहड़ों में लोगों की दिंचरिया सुरूर हो चुपी है और यहां पर अभी बरफ नहीं पिग ली है दोस्तों यहां पर धूप कम आती है देखे आज मुक्तेश्वर घाटी के पास में क्या बढ़िया हिमालाई देखने को मिल रहा है तो दोस्तों फैनली मैं पहुंच चुपटा पर आज काफी दिनों बाहर यहां पर आ रहा हूं और यहां पर आज काम भी सुरू ओगा देखें मौसम काफे क्लीन है तो चलूंहां सइट की टरफ और देखते हैं आज यहां के काम होता है तो बड़िया विव यहां यहां पर क्लीन है । चलते हैं चकुटा साइट है वो पहुंचाना है यहां उपर यहां बगल वाले रास्ते से जो यह पत्थर आप देख रहे हैं तो कल से यहां पर जो उपर रेटेनी वाल की नियो भी मापको दिखाऊंगा तो उस पर होगी चिनाई यह रोट से नीचे पत्थर लाना है यहां से और यह वाले रास्ते से लेते हुए उपर आना है क्योंकि और सुईदा यहां पर है नहीं और जो पीछे देख रहे हैं आप रिटेनी वाल की नीव अभी साप करी जा रही है तो इस पर कल से होगी चिनाई आज देख पाते हैं कितना पत्थर हम यहां पर स्टॉक कर पाते हैं क्योंकि टफ है नीचे से उपर लाना पड़ रहा है और यहां कल से होगी यहां पर हमारी चिनाई दोस्तों सीन अभी ऐसा है अभी बज़े में दूपहर के साड़े बारा और हम लोग आ चुके हैं चकुटा साइट से घर की तरब लंच करने के लिए जा रहे हैं और दिपक भाई देखिए पीछे से लिए आ रहा है जंडा किसी गाड़ी वाले के पिचार पिचार वाले से निकाल दिया इसने और यहां रोड में मस्ती इटें उतर रखे हैं किसी की गाउं में और इस तरह से देखिए घोड़ों से लदान होके जाती हैं हमारे यहां पर जब भी माल आता है तो यहीं पर उतरता है और लगबस साथ हजार रूपे किराया गोड़े वाले लेते हैं तो तारू भाई मस्ती लगे हैं अपने इटो को ढोलने में तो हम चलते हैं घर की तरफ तो दोस्तो घर पर पहुंच चुका हूँ और मम्मी ने मस्ती है यहां पर दाल जाओ बना रखा रहा हूँ रोटी तो लंच करते हैं उसके बाद फिर निकलेंगे चकुटा साइट को तो दोस्तो फायनली लंच कर लिया फिर से हम चल लेए हैं चकुटा साइट को डिपन भाही को पकड़ता हूँ आप उसके बार निकलते हैं चकुटा साइट को अकी पेड भर गया अच्छा लगा कुछ भी हो दोस्तों मा के हाथ का खाना मा के हाथ का कूए होता है इसके अभी तरह स्टोक कर लिया हमने रिटेन वाल जो यहां पर कल्ची नहीं होगी थोड़ा टफ है रोट से लाना पढ़ रहा है घोड़े यहां पर आ नहीं सकते आदमियों द्वारा इंसानों द्वारा ही काम किया जा रहा है और इसी तरह पहाड़ों में हाड़ वर करते हैं लो दूदू सब रख दिया है तो आप देखते हैं उबलने का वेट करते हैं उसके चाई पीते हैं सभी लोग और उसके बाद पी रेट गंटा रह गया तो फिर होगी छुट्टी काम की हमें कमेंड में बताएगा इस तरह आपने भी कभी चाई बनाई है और चूले में लकडियान लगाके आग जलाके इस तरह की का चाई पीने का मजा ही कुछ अलगाता है दोस्तों टेस्ट भी अपना अलगी लगता है अलगी सांथ में पीने का मजा ही कुछ और है फाइनली अजब आप रोड में प्त्थर देख़रे हैं कि पथर र distributed ऐसे रास्ते में तो आप चल भी निपा और इसे मैं सिर में बोजा उठा कि यहां पर कांम वai काफी हाट काम होता है दोस्तों अब यहां पर ना गोड़े आ सकते हैं ना कुछ और आशकता है आप खुदी अनुमान लगा सकते हैं तो इस प्रकार यहां पर आज काम हुआ और मैं दिखाता हूं आपको उपर यहां पर थोड़ी मिट्टी की सपाई करी गई है ताकि मसाला बनाया जाएगा कल से रेटेनी वाल की पीछे चिनाई करी जाएगी और इतना पत्थर देखे इस टोक यहां पाज किया गया है नीचे से उपर जो आया हुआ है और यह रही हमारे पीछे रेटेनी वाल की नीव जो बिल्कुल रेडी है कॉलम इस पर डाले हुए है फिर पूरा इस पर डीपीसी करी हुई थी फिर करी जाएगी हलकी तो पत्थर यह श्टॉक किया गया है नीचे से जो मैंने भी आपको दिखाया तो इतना पत्थर श्टॉक हो गया कल से यहां पर जो रेटेनी वाल इस प्रकार काम करने की किलो मीटरों तो मैंने आपको बताया है कि सिर्म बोजा लेके पहाड़ी आदमी यहां पर चल सकता है तो दोस्तों चुक्ती हो चुकी है तो मैं भी निकलता हूँ घर की तरफ को लगभग इतना पत्थर हमारा इस्टॉक हुआ तो यह है नजारे चक की तरफ और यह हमारा देवी माता का मंदिर चकुटा गाओं पर और सामने काफी खूपशूरा संसट का नजारा अभी आ रहा है हम लोग आखों से तो देख पा रहे हैं अभी बाकि तो फॉन में उतना आपको जितना भी समझ मा आ रहा होगा लेकिन कोहरा चा गया है सामने कोहरा आ जा रहा है और सुबे से अभी तक की बढ़िया धूप खेली वी थी अभी आ गया है कोहरा और सामने हनुमान जी का मंदिर काफी बढ़िया न जारे आ रहे हैं तो चलते हैं कश्यलेक की तरफ को और अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरू कर देना दूस्तों फैनली दोस्तो पहाड़ों में हो चुकी है साम जो अभी नजारे आ रहे हैं क्या लाजवाब सांदार एकदम मन को खुश कर देने वाले नजारे आ रहे हैं सामने की तरह पहाड़ों पे बहतरी लाइटिंग और एक इंट्रेस्टिंग चीज जो अभी आसमान में आ रही हैं मैं अभी आपको दिखाता हूँ देखे दोस्तों घुपसूरा चांद भी आसमान में अपनी चमक बिखे रहे हुए है सांदार नजारे आ भी आ रहे हैं पहाड़ों पे मैं तो महसूस कर पा रहा हूँ मेरी वीडिcimento की मद़स से आप भी महसूस कर पा रही होंगे कमेंड में जरूर सेएर करेंगा तो मिलते हैं दोस्तों यह था हमारा दिंधर का ब्लोग आप लोग को कैसा लगा हमें कमेंड में जरूर बताइएगा तो मिलते हैं अपने नेक्स ब्लोग में तब तक के लिए जैहन और सुबरात्रे